हमसे पूछा गया है कि चुड़ैल माता के बारे में जानकारी दीजिए। क्या किसी चुड़ैल को देवी के रूप में पूजा जा सकता है? क्या यह उचित है या अनुचित? कृपया बताएँ। हम ऐसे स्थानों पर जाने से डर लगता है, हम भयभीत रहते हैं। क्या हमें वहाँ जाना चाहिए अथवा नहीं? तो आज हम इसी विषय पर करेंगे चर्चा। बहुत समय बाद हम वीडियो बना रहे हैं, हमें समय नहीं मिल पाता है, तो कृपया आप वीडियो को अधिक से अधिक देखें, लाइक कमेंट शेयर करें, बेल आइकन को ऑल पर सेट करें, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही साथ, ताकि आप हमारे आने वाले सभी नए अपडेट से नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप जुड़ पाए। तो चलिए कर लेते हैं मातंगी महाकाली की आराधना।
नमोस्तुते महामाये मातंगी Modheshwari सर्व कष्ट हरे देवी भक्ति मुक्ति प्रदायिनी। धर्मारण्ये स्थिता देवी हृदयारण्ये संस्थिता रक्ष रक्ष महादेवी मोड़ कुलोद्धारिणी। धर्मारण्ये तीर्थस्थाने संस्थिता भवतारिणी दुष्ट कर्णात्की धाता श्यामला रूप धारिणी। मोड़ जनहा वंदिता मातंगी मोड़ कुले कृपा करो सिद्धि बुद्धि प्रदे देवी अष्टादश भुज धारिणी।
जय माता दी। देखिए, जिस किसी ने हमसे ये प्रश्न किया है बहुत ही स्वाभाविक है, क्योंकि कहा जाता है कि आप जिसकी संगत करते हो, जिसकी शरण जाते हो, उसके जैसी आपकी गति होती है। यदि आप भूत प्रेत चुड़ैल आदि की जैसे तामसिक सेवा या तामसिक पद्धति से पूजा सेवा करने वाले लोग अधिकतर, या शमशानिक कापालिक क्रियाएं करने वाले लोग इस प्रकार की शमशानिक ऊर्जाओं को अपने संरक्षण में लेकर, अपने अधीन कर उनसे कार्य करवाते हैं। और कहा जाता है, लोग कहते हैं कि फिर बाद में ऐसे साधक की गति भी उन्हीं के समान होती है। तो लोगों के मन में भय होता है जो गृहस्थ हैं कि हम जब देव दर्शनों के लिए जाते हैं और मार्ग में कोई ऐसा मंदिर पड़ जाए जहां कहा जाए कि यह किसी चुड़ैल या कोई पैशाचिक शक्ति का मंदिर है, तो वो उसके नाम से भयभीत हो जाते हैं। उनके मन में आता है कि कहीं हमने पूजा सेवा की और यहाँ से कहीं कोई चुड़ैल शक्ति या पैशाचिक शक्ति हमारे साथ न जुड़ जाए या हमारे साथ हमारे घर तक न पहुंच जाए, तो हमें इस मंदिर के अंदर प्रवेश ही नहीं करना, ऐसा उनके मन में विचार आता है। फिर उनके मन में यह भी विचार आता है कि कहीं कम किसी देवी का अपमान न कर दिया हो, वो रुष्ट न हो जाए। इस प्रकार से उनके मन में कई सारे विचार उत्पन्न होते हैं और स्वाभाविक सी बात है। जब हमने पहली बार इस मंदिर के बारे में सुना था कि कोई ऐसा मंदिर भी है जहां चुड़ैल की पूजा होती है, जिन्हें चुड़ैल माता कहा जाता है, तो हमने उस तथ्य को जानने की कोशिश की, हमने उसके बारे में पता किया। वहां के स्थानीय लोगों से जब उसके बारे में हमें पता चला, तब उसके जो कहते हैं कि प्रिक्वल जो होता है, यानी कि स्टोरी से पहले की स्टोरी जो किसी को ज्ञात नहीं है, जितनी ज्ञात है उसमें लोगों को समझ नहीं आता है। जो लोग बाल की खाल निकालने के बाद अमल करते हैं, उस पर विचार करते हैं, ऐसे लोगों के लिए काफी सारी उलझन वाली बातें हो जाती हैं।
कुछ लोग बाद की बातों को सुन करके भी भ्रमित हो जाते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए भगवती ने कई सारी चीजें हमें बताई या समझाई या हमने उनसे मार्गदर्शन प्राप्त किया कि हमें उचित और सही बात का पता चल सके कि इसके पीछे क्या रहस्य है। तो कई सारे वीडियो जो हमारे हैं इसीलिए प्रचलित हैं और इसीलिए काफी सारे वीडियो वायरल भी हुए हैं, क्योंकि उनमें उन रहस्यों की बात की गई है, उन रहस्यों की जानकारी दी गई है जो आपको समझना चाहिए। हम पहले ही कह चुके हैं कि कोई भी सात्विक शक्ति जो चल रही है, जो पूजी जा रही है इस संसार में, चाहे वो अवतार धारण करने के बाद अपने गुरु की कृपा से उन्होंने उन शक्तियों को अर्जित किया हो या देवतुल्य कोई भगत हो गए हों और उनके शिष्यों ने उनका इतना मान सम्मान किया, उनकी ऊर्जाओं को और बल दिया, अपनी मेहनत से अपने गुरु की शक्तियों को जोड़ करके अधिक बलवान किया, ऐसी सभी शक्तियां आज संसार में पूजित हैं और उनके नाम चलते हैं। परंतु कुछ ऐसी भी शक्तियां होती हैं जो अपनी मृत्यु के पश्चात भी अपनी करनी से, अपने कर्म, अपने प्रारब्ध से, अपने विचारों से देवतुल्य स्थान को ग्रहण कर जाते हैं। ऐसा ही गुजरात के पाटन में स्थित है कुंघेर का न्याय माता चुड़ैल माता का मंदिर। इसके बारे में कहा जाता है, जो प्रचलित कथा है वो यह है कि आ, कोई चुड़ैल थी जो रास्ते में आने वाले लोगों को दिखाई देती थी और लोग उससे भय खा के भाग जाते थे, परंतु बाद में किसी ने उनसे भय खाए बिना उनके मन की इच्छा जानी, पूछी और उनकी इच्छा के अनुसार उनका मंदिर बना दिया जो आज तक पूजित है। परंतु लोगों के मन में प्रश्न यही है कि क्या कोई चुड़ैल इस प्रकार से आज्ञा करे और कोई उसको स्वीकार कर ले कि मंदिर बना दिया जाए। आज की तारीख में तो उसकी मान्यता है, लेकिन जब ये प्रारंभ हुआ, इस घटना को अंजाम दिया जा रहा था, ये घटना जब हुई, जब कहा जा रहा था कि मंदिर बनाना है, मेरी पूजा करना है, तब कैसे कोई ने, किसी ने इस बात को मान लिया, स्वीकार कर लिया और चुड़ैल का मंदिर बना दिया। इसके पीछे क्या रहस्य था, क्या रहस्य रहा होगा लोगों के मन में, यह प्रश्न आता है। क्योंकि कथा तो सुन ली, लेकिन उस कथा को सुनने के बाद उस कथा में ऐसा किसी और व्यक्ति के साथ आज स्थिति हो जाए कि उसे कोई भूत प्रेत दिख जाए और वो कहे मेरा मंदिर बना दो, तो क्या वो बना देगा? क्या उसे कोई बनाने की आज्ञा दे देगा? क्या उसे कोई उचित कहेगा? लेकिन वहां ऐसी क्या परिस्थिति हुई जिसके कारण कि वो मंदिर बना और आज उसकी मान्यता है। तो देखिए, कुंघेर में जब प्राचीन समय की बात है, जंगल हुआ करता था, वहां राहगीर जो है पैदल ही आया जाया करते थे, छकड़ा गाड़ी आदि से जाया करते थे। तब ऐसे समय में वहाँ एक वृक्ष के ऊपर चुड़ैल का निवास था और उस वृक्ष के पास ही बावड़ी थी जिसका जल पी करके वो अपनी गुजर बसर करती थी। वहाँ आने वाले लोग बावड़ी होने के कारण, वृक्ष होने के कारण वृक्ष की छाया में दिन में अपना समय गुजारते थे और रात्रि होने पर उसी पर विश्राम करते थे, वहीं भोजन आदि करते थे। तो जो कुछ भी भोजन आदि रह जाता था या लोगों की आदत होती है कि कुछ खाने के पहले कुछ चीजें दूसरे जीव जंतुओं के लिए छोड़ देते हैं ताकि हमारे भोजन पर किसी की दृष्टि या कुदृष्टि ना पड़े, कोई असात्विक असर ना हो, इस प्रकार से आ, उनकी भावना होती थी और वो कुछ भोज्य पदार्थ वहाँ रख दिया करते थे। तो वहाँ पर आने जाने वाले राहगीर भी ऐसा करते थे कि वहाँ कुछ भोजन सामग्री कुएँ के मुढेल पर रख देते थे, पानी भर के वहाँ रख देते थे ताकि आने वाले जीव जंतु या किसी व्यक्ति की भी तृप्ति हो सके। तो उस चुड़ैल की जो क्षुधा थी इन चीजों को देख करके शांत हुआ करती थी, परंतु उसके मन की प्यास नहीं बुझती थी। वह भक्तनी थी भगवती चामुंडा देवी की और महाकाली चामुंडा के साथ उनका एक असीम प्रेम रहा। उनकी सेवा पूजा की, भक्ति की, भावना की और अपने जीवन काल में उसने बहुत उनकी सेवा आराधना की। भगत तो वो नहीं थी, भगताई उसने नहीं की, परंतु भक्ति उसने बहुत की। और उसके बाद आ, किसी कारणवश उसी बावड़ी में उसका जो है आ, आ, ये कहें कि उसका वध किया गया या हत्या कर दी गई, जो भी हम उसका नाम दें, उसके प्राणांत वहाँ हुए। तो उसने उसी वृक्ष पर अपना डेरा जमा लिया और अपनी मुक्ति की कामना से वहाँ वो निवास करने लगी। क्योंकि वो भक्तनी भक्तनी रही, भगत स्वभाव की रही, ईश्वर आराधना करना, नित्य जाप करना, अपनी मुक्ति की भावना से नित्य भगवती को स्मरण करना उसका उद्देश्य रहा। उसकी ऊर्जाएँ असीमित हुई, उसकी ऊर्जाएँ बढ़ी, उसे भगवती का सानिध्य प्राप्त हुआ और भगवती ने उसे अपने कार्य के लिए नियुक्त किया। तब ऐसी अवस्था में वो आने जाने वाले राहगीरों को दिखाई देने लगी, उनसे अपने मन की बात कहने लगी, परंतु लोग भयभीत होकर के वहाँ से भागने लगे। आ, कुछ लोगों ने उस स्थान को ही चुड़ैल का स्थान के नाम से घोषित कर दिया। ऐसे में एक रात एक भगत वहाँ से निकले जो इन बातों को देखने, सोचने और समझने में आ, माहिर थे। तो उन्हें जब इस चुड़ैल ने कहा कि तुम्हें मेरा मंदिर बनाना है, मेरे नाम से मंदिर बनाओ, मैं वहाँ लोगों के लिए कार्य करूँगी, तब भगत ने उसको देखा, सोचा और अपनी सिद्धियों और ऊर्जा के बल पर यह जाना कि ये जो कह रही है सत्य कह रही है, इस पर तो भगवती की असीम कृपा है और यह भगवती के कार्य करने में सक्षम है। तब उसने उस स्थान के जो जमींदार आदि होते हैं, पुजारी होते हैं, उन लोगों से परामर्श लिया, उन सबको अपने बात बताई और उसने कहा कि मैंने इस प्रकार से देखा है। तो उन लोगों ने भगत की बात को भी माना, क्योंकि भगत की भी काफी मान्यता थी, लोग उसको मानते थे, जानते थे कि दूर गाँव का ये भगत काफी फेमस है और इसके पास कई लोगों के जो है संकट कटते हैं, विपदाएं दूर होती हैं और ये बहुत अच्छा भगत है। तो उसकी बात का उन्होंने विश्वास किया और उन्होंने कहा आप जैसा कहेंगे हम वैसा करेंगे, परंतु यहाँ से आने वा, जाने वाले राहगीरों को जो चुड़ैल से भय है वो ना रहे और उनके जीवन में कोई कष्ट क्लेश ना हो, हम आपकी बात मानने को तैयार हैं। तब भगत ने उस चुड़ैल के बताए हुए स्थान पर भगवती के साथ ही साथ एक ही जोत में चुड़ैल को भी विराजमान किया। वो अखंड जोत आज भी वहां विद्यमान है। वो जोत जलती है और भगवती के नाम से ही जलती है और निरंतर जलती रहती है। उसमें जो है चुड़ैल का भी वास है। लोग उसी के दर्शन करते हैं, उसी जोत को देख करके चुड़ैल माता को प्रणाम करते हैं, नमन करते हैं। और चुड़ैल माता को न्याय माता के नाम से भी जाना जाता है। जिनके घर में विवाद होते हैं, भाइयों में जमीनों के विवाद होते हैं, किसी का कोर्ट कचहरी मुकदमा आदि लगा दिया गया हो, जो अपने आप को निर्दोष मानते हैं, वहां आते हैं, अपनी पुकार लगाते हैं और यदि वे वास्तविक रूप से निर्दोष हैं तो उनको वहां आने के बाद सफलता प्राप्त होती है। उनके मुकदमों आदि में, गृह क्लेश में आदि में शांति होती है और उनके निपटारे होते हैं। भगवती ऐसी महिमा करती है, ऐसी लीला करती है कि वहां पर जो भी लोग आते हैं उनकी समस्याओं का समाधान हो जाता है। तो इसीलिए कुंघेर की न्याय माता, कुंघेर की चुड़ैल माता के नाम से गुजरात के पाटन का यह स्थान प्रसिद्ध है और बहुत बड़ा मंदिर है। काफी लोग वहां दर्शन के लिए आते हैं। आसपास के लोगों के लिए तो चुड़ैल माता ही सर्वोपरि है और इसीलिए जब अन्य लोग आते हैं तो थोड़ा बिदक जाते हैं, हिचक जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता है कि ये कैसा गांव है जहां पर चुड़ैल की पूजा होती है। तो इस प्रकार से ये वहां की कथा है और ये कथा के पीछे का रहस्य जो आज हमने आप सबको बताया है कि इस कारण से उन चुड़ैल की पूजा को वहां मान्यता मिली और चुड़ैल की पूजा की जाती है और चुड़ैली भगवती के सदृश, भगवती के समान भगवती के साथ वहां पूजी जाती है और भगवती की कृपा आ, लोगों को प्राप्त हो सके, भगवती की शक्तियों का प्रभाव लोगों तक जा सके, उसमें भगवती की दूत के रूप में, भगवती की सेविका के रूप में चुड़ैल माता वहां कार्य करती हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी को ये स्टोरी बहुत अच्छी लगी होगी। और अब आप कभी गुजरात के पाटन जाएंगे तो कुंघेर की न्याय माता या चुड़ैल माता के दर्शन अवश्य करेंगे। जय मोड़ेश्वरी बोल बम, जय माता दी।
ॐ मणिक्यमिणामपलालयन्तीं मदालसां मञ्जुलवाग्विलासां महेन्द्रनीलं द्युतिकोमलाङ्गी मतं कन्या मनसा स्मरामि।